तो कैसे है यार सब लोग उम्मेद करते हैं सब बढ़िया है होगे भाई तो स्वागत आप सभी के एक नए वीडियो में आज का जो वीडियो है वो बहुत ही एस्पेसल होगा भाई क्योंकि हम लोग जो ट्रिप करने वाले हैं वन दे की वो लगनाउ से सरवस्ति होने वाली है तो आज की डेट में हम जो डिस्टंस कबर करेंगे भाई तो 160 km जाना और 160 km वापस आना है एक दिन की ट्रिप है और उत्तर प्रदेश का बहुत ही पवित्र और बहुत ही खूपसूरत सहर एक्स्पोर करेंगे सरवस्ती और जो लोग भाई सरवस्ती से बिलॉंग कर रहे हैं या जो लोग इस वीडियो को देख रहे न ये बात लाकी स्क्राइब करेंगे इतने प्रुमो की स्तान है जिने आप जरूर विजिट करना चाहिए और उन्हें एक्स्पोर करना चाहिए उनके इतिहास के बारे में जानना चाहिए तो गास चैनल को सबस्राइब करो बढ़ते हैं आगे की तरफ राप्ती नदी की टट परिष्थित बहुत ही खुब्सूरत और पवित्र इस्थान है सरवस्ती और देस दुनिया से लोग जो लोग बहुत धर्म को मानते है ना भाई वो आज भी यहां पर विजिट करते हैं चाहे हो स्री लंका से हो मेंमनार से ह है नथे उनने लोग यह पर जरूर करते हैं टोकि ऐसा माना जयता है कि ब्राचीन समय में त्रहा सथ कि जो राजदान हुआ करती था वह महाबारत में इस ब्रान नहीं इस पुरान है जिनमें इस ब्राष्थ कोजिक्टरी था है कई सारे जो प्राचीन धर्म और निसद जो हुए उन सभी चीजों में इसका कही न कहीं जिकर आपको देखने को जरूर मिलता है तो बस फिर क्या था हमने भी सोचा क्यों ना सर्वस्ती को एक्स्पोर किया जाए जब इतना खुपसूरत और पवित्रिस्तान है तो मैं कैसे एक्स्पोर रहे ने से उसको छोड़ सकता था बस हमने सुबा उठाई भाई छे बजे में निकल पड़े अपना धाए गंटे के द निकल फोड़ा और भी आगे चलेंगे आपको चीज दिखांगा बाई बीच रस्त में पढ़ता गागरा नदी का पूल बाई एक बहुत ही खुपसूरत नदी इसमें बहे रही होगी देखने को और नजारा मिलेगे तो रिकार्ड जरूर करेंगे पूरी नदी का नजारा करेंगे दिखाएंगे आपको कितनी प्यारी नदी है अब बात कर लेते हैं होटल रुखने की विवस्ता का क्या क्या सीन है होटल मैंने बुक कर लिया था लगबल 1500 रुपे मेरा होटल पढ़ गया था और बढ़िया नेर अबाउड लोकेशन की सारी जितनी भी पॉपलर ल जाता है तो उतना चलता है 15 रुपे में ठीकता है और खाने पीने की विवे भी बहुत सही विवस्ता है कि आपको लोकल ढवा मिल जाएंगे तो आप नॉर्मल बजट लेके जा सकते हो तो देखो 15 रुपे आप होटल लगा रखलो यार और 500 रुपे आप एक दिन का खाने इससे जादा मुझे लगता पैसा आपका वहाँ पर जाने वाला नहीं है अगर आप अपनी गारी से जाते हो तो हजार रुपे का पेट्रोल लख लो आना जाना अगर आप बस से या फिट्रेन से जाते हो तो लगबग आपका 500 रुपे लगबग वो पड़ जाएगा तो मे खुबसूरत है बहुत ही लबा पुल है लबाग धाई किलो मेटर मुझे लग रहा है धाई किलो मेटर का फुल है इस पर उस सामने उदर रेल्वे ब्रीज है यह अपना प्रांसपोर्ट उसके लिए पुल है उससे जा प्रेन निकलती है बहुत खुबसूरत नजर आपको यहां पर थे फोट गिए क्लिक करा सकते हुआ वहां पर फोटों करता सकते हो सामने पाहार वहां पांसपो पूल पे हम है और बस राइड हो रही है इस से जदा बेटरी नहीं और क्या चाहिए इस सोलो राइड है एकदब मस्त है किसी चीज की कोई टेंसर नहीं है पूरी विएस्ता अपने पास थाने पीने घुमने की एकस्पोर करेंगे सरवस्ती बहुत ही मज़ा आएगा वीडियो पूरा हम तक देखें मैं अभी आपको सायद वीडियो थोड़ा सा बोरिंग लग रहा हो क्योंकि अभी जर्नी है लेकिन असली मज़ा जर्नी का ही होता है लेस्त ने सुनते के वाल नाम की होती है जर्नी का ही इसली खुब्सूरत मज़ा लेना चाहिए बस थोड़ी दरवां पर पहुंचने वाले हैं उसके बाद 123 करके जितनी भी नियर अबाउड लोकेशन से वह सारे एकस्पोर कर लेंगे एक दिन में सकते हैं पहुती सकून वाला प्लेस है अगर आप एक बार यहां ओगे ना जाने का मन नहीं होगा और जो पुरानी इंटे जो लगी हुई है न यह भाई बहुती खुबसूरत देखने में लगती है यह के वाल अवसेस बचे हुए हैं इसके अलावा यहां पर कुछ भी नह बोधी ब्रच यहीं पर कैसे स्थित है लेकिन पेड़ अब इस करेंट समय में जरजर हो चुका है इसकी जड़े कमजोर हो चुकी है और ऐसा माना जाता है कि भगवान बुद्धिया के वर्षाकाल में रुखते थे जब वह बाहर चले जाते थे तो जो यहां के लोग हुआ करते थे वह व्याकुल होते थे तो वह कि ध्यान से देखेंगे तो आपको यह देखने कुछी से यहां पर मिलेंगी इसको आप इसके अंदर गर आप जाना चाहते हैं तो आप जूते चपल उतार के अंदर जाके दरसंग कर सकते हैं मैं जब यहां पर विजिट किया तो इस पेंड के नीचे आप जैसे ही जाओग जिसके नीचे भगवान बुद्ध बैट कर लोगों को पुदेश और ग्यान दिया करते थे तो बहुत ही प्यारा खुप सूरद रस्य है उसके बास समय रहते हैं थोड़ा सा आगे बढ़ जाईए और फिर विजिट करिया विश्व सांथी गंटा पार जापान से लाया हु मैं इस मौके से कैसे चूग सकता था मैं भी गया इस गंड़े को बहुत ही बैट के मैंने यहां पर जो वाइप ती उसको फिल किया और प्राई कि मैं भी एक बार इस गंड़े को वजाऊं और फिर क्या था बस मैं जूते चपल निकाल के उपर चड़ा एंड गंड़े की ए तो अब आदा दिन हो चुका है उसके बाद हम निकलते हैं नेक्स्ट लोकेशन पे जो की बुद्धिस थाइस है रोड पे आप निकलेंगे ना तो रोड पे निकलने के बाद थोड़ा सा आप इदा दर देखेंगे ना तो आपको बहुत सारी जानकारी मिल जाएंगी आप दोकर लोगों से भी बात करके यहां पे जानकारी कठा कर सकते हैं यहीं पे आपको थोड़ा सा आपको यह सामने आप देख सकते हैं यह कॉलेज है जहां पे बहुत दरम की सिच्छा दी जाती है और इसके बगल में भी एक से लंकन टेंपल भी वहां भी चलेंगे वह भी आ पर चड़के जाोगे तो चीज वहां पे देखने को नजर आईगी कि वहांसे जो सरवस्ती है वह पूरी दिखाई दिखाई देती है बegलत जो सहर है जो कस्बा जो वहां के नीर अबाओ के हैं लोकेशन से आप बगवान बुद्ध की दिखाएथी 2021,च्छे प्रंचे 1 लोग यहां पर आते हैं दर्सन करते हैं है जो प्रेयर करते हैं अच्छी चीजों के लिए अच्छे काम के लिए देखो पीछे वीव कितना प्यारा दिख रहा है नियर अबाउट में दिखाऊंगा आपको पीछे की तरफ यह स्कूल है यह रस्ता उदर स्कूल के तरफ जाता है इसके बगल में जस्ट एक तालाब बना सामक टाइम का एकदम वीव अलग ही रहता है और उसके बाद आप जा सकते हो अंगुली माले स्थूब यह जो सामने आप गुफा देख रहे हो मानता है कि यह वहीं अंगुली माले डाको की गुफा है जिसको भगवान बुद्ध ने उपदेश देकर एक डाकू से सीधे सा परशनली मैं अपने लिए उस मौसम में फूल फूल हुए थे जो की कमल के फूल थे मैं पोड़ा एपने परसनली उनको बहुत ही प्यारे फूल थे मैं उनको खुछ जाके देखा क्योंकि यह सिंगल जो चीजे तीना वो मैं खुद एक्स्टोर करना चाहता था आप भी जा जहां पर वीडियो वनाना अलाव नहीं था जो कि बागवान की बहुत बड़ी प्रतिमा बनी हुई है बागवान मुद्ध की वो किवल सडर डे संडे को ही देखने को मिलती है अगर आप कभी विजिट करें तो सडर डे संडे को ही जाएं और उसका कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करने को नहीं दिया जाता है तो उसकी फोटो में यहां पर लगा दे रहा हूं आप एक आइडिया ले सकते हो कि यह जो बड़ा और कितना विसाल है जैसे आप इंट्री करोगे एकदम आपका जो मन है वो पूरा सांत हो जाएगा सो बस साथ की वीडियो में बस इतना ही सरवस्ती एक बहुत ही प्यारा जिला है आप परसनली उसको विजिट करो and must visit करो यार क्योंकि यहां आप जाओगे न तो फिर आप बहुत चीज़े नहीं सेखने को बिलेगी so I hope वीडियो आपको पसंद आया होगा and अगर आप भी सरवस्ती से विलाउं करते हो या सरवस्ती आप जाना चांते हो तो नीचे comment box मेरे से पूँछ सकते हो कि क्या चीज़े ध्यान रकने चाहिए क्या चीज़े ध्यान नहीं रकने चाहिए so मेरा जो personal experience रहा है एक दिन का वो मैं आप से ज़रो शेयर करूँगा नीचे comment box में आप comment करके मेरे से पूँछ सकते हो सो तब तक के लिए thank you bye bye